गुड इवनिंग सभी दर्शकों का सक्सेस ग्रुप में बहुत बहुत स्वागत है। पूरा देश लॉकडाउन से मुक्त हो चुका है, लेकिन जो लेटेस्ट अपडेट है वो ये है कि मुंबई में एक बार फिर से लॉकडाउन लगने की संभावनाएँ बन रही हैं। तो आइए जान लेते हैं इस संबंध में क्या है खबर, पूरी न्यूज़ विस्तार से। जानकारी अपने साथियों को भी शेयर कर दीजिएगा। जानते हैं क्या वजह है कि मुंबई में लॉकडाउन एक बार फिर से लगने की संभावना बन रही है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो ये खबर है मुंबई से। महामारी कोरोना ने एक बार फिर मुंबई ने रफ्तार पकड़ ली है। जब पूरे देश में कोरोना के मामलों में कमी देखने को मिल रही है, तब मुंबई में केस बढ़ने से लोगों की चिंताएँ बढ़ गई हैं। ऐसे में राज्य के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने चेतावनी दी है कि यदि लोगों ने सामाजिक दूरी बनाए रखने और मास्क लगाने के नियम का पालन नहीं किया तो एक और लॉकडाउन लग सकता है। क्योंकि मुंबई में कोरोना के केसेज बढ़ रहे हैं और लोगों ने सोशल डिस्टेंसिंग और मास्क इन दोनों को छोड़ दिया है, इस नियमों का पालन नहीं कर रहे हैं, तो फिर केवल और केवल एक विकल्प बचता है और वो ये है कि एक बार फिर से लॉकडाउन लगा दिया जाए। स्वास्थ्य विभाग के एक अधिकारी ने कहा कि एक फरवरी से यात्रा प्रतिबंधों में छूट दी गई है, जो संख्या में वृद्धि के कारणों में से एक हो सकती है। महापौर किशोरी पेडनेकर ने कहा कि सभी तरह की सावधानी बरतने के बावजूद शहर में कोरोना के मामले तेजी से बढ़ रहे हैं और मृत्यु दर भी धीरे-धीरे बढ़ रही है। उन्होंने कहा, यदि इसी तरह कोरोना में वृद्धि होती रही तो लॉकडाउन लगाने के अलावा और कोई विकल्प नहीं है। पेडनेकर ने कहा कि लोग लोकल ट्रेन में बिना मास्क के यात्रा कर रहे हैं और कोरोना से बचने के दिशा निर्देश का पालन नहीं कर रहे हैं। अब जनता के हाथ में है कि वे सावधानी बरतना चाहते हैं या फिर से लॉकडाउन चाहते हैं। स्वास्थ्य विभाग के अनुसार मंगलवार को maharashtra में कोविड 19 के तीन हज़ार छः सौ तिरसठ नए मामले सामने आए, उनतालीस और मरीजों की मौत हो गई। पिछले बुधवार से यहां दैनिक आधार पर 3000 से अधिक मामले आ रहे हैं। रविवार को राज्य में चार हज़ार बानवे नए मामले सामने आए थे, जो कि एक महीने में अधिक समय में एक दिन में सामने आए सबसे अधिक मामले हैं। तो इस तरह से अगर लोग कोरोना प्रोटोकॉल का पालन नहीं करेंगे, मास्क का प्रयोग नहीं करेंगे, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन नहीं करेंगे, कोरोना अगर केसेज बढ़ते हैं तो उस स्थिति में मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे का कहना है कि केवल और केवल एक विकल्प बचता है और वो है लॉकडाउन। तो अगर आप लोग लॉकडाउन से बचना चाहते हैं तो प्लीज़ कोरोना प्रोटोकॉल का पालन कीजिए, मास्क लगाइए, सोशल डिस्टेंसिंग का पालन कीजिए और सुरक्षित रहिए। ये जानकारी अपने साथियों को भी शेयर कर दीजिएगा। Okay, thank you.